हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। Angel ki rasoi mein aapka swagat है। तो देखा आपने, कढ़ाई में एक कप दूध डाला है मैंने, दूध यानी 125 ग्राम, और चीनी डाली है मैंने छः स्पून, यानी जो खाने का स्पून रहता है ना वही 10 से 15 ग्राम। और देखा आपने, साथ में ही मैंने एक स्पून देसी घी भी डाल दिया और साथ में ही सिंगारे का आटा डाल दिया। अब तो आप समझ ही गए होंगे मैं क्या बना रही हूँ। हाँ, मैं EKADASHI SPECIAL SWEET बना रही हूँ। वैसे तो मैंने उठनी एकादशी पे बनाई थी स्वीट, और जो हर महीने एकादशी का उपवास करते हैं ये उनके लिए भी बहुत अच्छी रेसिपी है। तो साथ में ही हम देसी कैट कोकोनट डालेंगे। देसी कैट कोकोनट हमारा है 100 ग्राम, और इसमें हम डालेंगे मिल्क पाउडर भी, वो भी 100 ग्राम ही डालेंगे। और दोस्तों, अगर आप कुकिंग में न्यू है तो ये सब आप गैस जलाने से पहले ही कढ़ाई में पूरा मिक्सचर मिक्स करके बाद में ही कढ़ाई गैस पे चढ़ाइएगा, नहीं तो आपकी मिठाई पूरी गांठें पड़ जाएगी, क्योंकि सिंगारे का आटा लम्स जल्दी पड़ते हैं उसमें, तो आपको दिक्कत होगी। तो देखा आपने, मैंने इलायची पाउडर भी डाल दिया। अब जब तक स्वीट हमारी परफेक्ट बन रही है, आप जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिए। वैसे तो मैंने सोचा था आपसे उसी दिन पे ही मैं रेसिपी शेयर कर दूं, बट श्याम बाबा के यहाँ पे जाना था, मुझे मंदिर देरी हो रही थी। मैं हर एकादशी जाती हूँ, तो ये मुझे मिठाई श्याम बाबा के लिए बनानी थी, इसीलिए मैं आपसे उस दिन शेयर नहीं कर पाई। वहाँ पे मुझे आते आते रात के 10 से 11 बज गए। तो आपने देखा अभी मैंने क्या डाला, इसमें मैंने बादाम और काजू का पाउडर भी डाल दिया साथ में ही, जैसे ये मिठाई एकदम से अच्छी सेट हो जावे। और ये देखिए, ट्रे को आप पहले ही ग्रीस करके रखिएगा जब तक आपकी मिठाई कुक हो रही है। और ये दूध को जल जल्दी एब्जॉर्ब नहीं करती है, इसीलिए स्टिकी स्टिकी रहती है। बट जैसे जैसे कुक होती जाएगी आपकी स्वीट पेन छोड़ने लगेगी, जब आप समझ जाइएगा कि हमारी स्वीट बन के रेडी हो चुकी है। और एक स्पून हम इसमें फिर से देसी घी डालेंगे कि जैसे इसकी शाइन और स्टिकीपन दूर हो जाए। तो स्पून में मैं थोड़ा सा लेके आपको दिखा रही हूँ। अगर हमारा परफेक्ट तरीके से गोला बन रहा है, हाथ में चिपक नहीं रहा है, तो आप समझ जाइए हमारी मिठाई सेट करने के लिए रेडी है। तो ये देखिए गोला अच्छे से बन रहा है और पेन में भी देखिए आप मिठाई कैसे यहाँ से वहाँ घूम रही है। तो बस इसको सेट कर देते हैं। इसमें कोई फ्रिज में नहीं रखना है, कोई ओवरनाइट नहीं रखना है, आपका जब मन चाहे बना के आप खा सकते हैं। और इसको अब सेट कर देते हैं।
तो आप इसमें अपनी चॉइस के ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं, जैसे अंजीर रहा, खजूर रही, पिस्ता रहा, जो आपको अच्छा लगे वो आप ऐड कर सकते हैं। तो इसको सेट करने के बाद बस मैं इसको नैपकिन से कवर करके वन आवर के लिए रख दूँगी। आप एकादशी में कैसे स्वीट बनाते हैं मुझे ज़रूर कमेंट में बताइए, और ये आप कहाँ से वीडियो देख रहे हैं मुझे वो भी बताइए, मुझे अच्छा लगेगा कि आप तक मेरी वीडियोस आ रही है। तो देखा आपने, एक घंटे बाद मैं आपको स्वीट दिखा रही हूँ, कितनी परफेक्ट हमारी सेट हो गई है। बस अब इसको हम कटिंग का शेप देंगे। कटिंग का शेप आपको जो चाहिए वो आप अपनी चॉइस अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। मैं स्क्वायर में ही लगाऊंगी। बहुत इजीली कट हो जाती है और सॉफ्ट रहती है। अगर आप बनाएंगे तो आप एक बार नहीं दस बार बनाएंगे यही। तो रुकिए ज़रा, कहानी यही ख़त्म नहीं होती है। अब इसको हम लगाएंगे अंजीर के कुछ पीसेस कट किए हैं मैंने। आप अखरोट भी लगा सकते हैं, पिस्ता भी लगा सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे। तो देखिएगा कितनी अच्छे से बढ़िया से हमारी स्वीट बन के रेडी हो गई है। बहुत सॉफ्ट है और बहुत मुंह में मलाईदार लगने वाली स्वीट है। तो ये हो गई हमारी EKADASHI SPECIAL SWEET रेडी। तो आपको रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना और अपनों का ध्यान ज़रूर रखिए। Bye, take care, thank you for watching.